इस वीडियो में हम लोग Pied Beauty को डिस्कस करेंगे। ये एक पोएम है जिसे लिखा था G.M. Hopkins ने। दोस्तों ये एक कर्टल सोनेट है, यानी साढ़े दस लाइनों में लिखी हुई एक सोनेट। ये एक सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट था G.M. Hopkins का। दोस्तों सिर्फ पोएम को मैं लाइन बाय लाइन नहीं समझाऊंगा इसको, मैं इसका एनालिसिस भी बताऊंगा, मतलब क्यों इसको लिखा गया होगा, इसका बैकग्राउंड क्या है, सब डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
पहले तो मैं आप लोगों को इस पोएम के टाइटल का मतलब समझा देता हूँ, Pied Beauty. पाइड का मतलब होता है दोस्तों कोई ऐसी चीज़ जिसमें बहुत सारे कलर्स हों, यानी कि बहुरंगी चीज़। तो ऐसी ब्यूटी जिसमें बहुत सारे कलर्स हों। G.M. Hopkins की ये पोएम है। ये पोएम दोस्तों एक सोनेट है, ये कर्टल सोनेट है, यानी कि G.M. Hopkins ने जो एक नया स्टाइल इन्वेंट किया था सोनेट लिखने का, साढ़े दस लाइनों में जो पोएम लिखी जाती थी उसे कर्टल सोनेट बोला जाता था। ये कर्टल सोनेट है और बहुत ही फेमस सोनेट है। इस पोएम में गॉड की तारीफ़ की है। इस पोएम को G.M. Hopkins ने गॉड की तारीफ़ में लिखा है क्योंकि वो खुद भी रिलीजन से जुड़े हुए थे, और इस पोएम में बताने की कोशिश की है कि किस तरह से गॉड ने इस बड़े से वर्ल्ड को बनाया और कितनी सारी वैरायटीज़ इसमें डाली, इंक्लूडिंग कलर्स, कितने सारे कलर्स इस वर्ल्ड में डाले हैं। तो फर्स्ट लाइन से शुरू करते हैं। ज़्यादा लंबी पोएम नहीं है दोस्तों, लेकिन लैंग्वेज बहुत हार्ड है, मतलब एक एक वर्ड का मतलब समझने के लिए डिक्शनरी खोलकर बैठना पड़ेगा। ये फर्स्ट लाइन है इस पोएम की। इसमें बोलते हैं glory to be God for dappled things. यहाँ पर फर्स्ट लाइन में G.M. Hopkins बोलते हैं कि thank you God, God को thank you बोलते हैं, हम आपके आभारी हैं। ग्लोरी टू बी गॉड का मतलब thank you God, हम आपके आभारी हैं, आपने इतनी सारी रंग बिरंगी चीज़ें बनाई। डेपल्ड थिंग्स का मतलब रंग बिरंगी चीज़ें बनाई जिनमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ कलर्स हैं। आगे बोलते हैं for skies of couple colours as a brinded cow. इस लाइन का मतलब यह है कि इस आसमान को, इस स्काई को आपने इतने कलर्स से, कपल कलर्स से भर दिया जैसे कि एक गाय की स्किन पर, एक काउ की स्किन पर दाग होते हैं, जैसे कि एक सफ़ेद गाय की स्किन पर काले काले धब्बे होते हैं। For rose moles all in stipple upon trout that swim. इस लाइन का मतलब ये है कि यहाँ पर ये जो वर्ड है ट्राउट, ये एक टाइप की मछली होती है जो तैरती है और उसकी स्किन पर गॉड ने गुलाबी कलर के धब्बे बनाए हैं, डॉट्स वगैरह बनाए हैं। रोज मॉल्स का मतलब गुलाबी कलर के डॉट्स बनाए हैं और वो गुलाबी कलर के डॉट्स तब दिखते हैं जब वो तैरती है। Fresh fire coals, chestnut falls, finches wings. अब यहाँ पर ऐसा बोल रहे हैं पोएट कि गर्म कोयलों का कलर, फ्रेश फायर कोल्स का मतलब गर्म कोयलों का कलर, गिरते हुए चेस्टनट्स का कलर और बर्ड्स के विंग्स का कलर, इतने टाइप के कलर्स बनाए हैं। तो इतने टाइप के कलर्स को बनाया है। Landscape plotted and pieced, fold fallow and plough.
मतलब कि इस लाइन का मतलब यह है कि गॉड ने इस ज़मीन को भी तरीके से प्लॉट बनाकर इस तरह से काटा है पीसेस में ऊपर वाले ने कि कुछ ऐसे पैटर्न्स बनाए इस ज़मीन के जो एक जैसे नहीं हैं। मतलब किस पैटर्न को लोग काम में लेंगे या फिर किस पैटर्न पे भेड़ बकरियाँ चरेंगी या फिर किस हिस्से पर खेती की जाएगी, ये सब कुछ सेट किया है, इस तरह से काटा है ऊपर वाले ने ज़मीन को। एंड ऑल ट्रेड्स, और हर टाइप के डिफरेंट कामों के लिए, ट्रेड्स का मतलब कामों के लिए जो भी इंसान करता है, their gear and tackle and trim, मतलब अलग अलग टाइप के इक्विपमेंट्स हैं ये उसके औजार हैं, गियर टैकल एंड ट्रिम मतलब जिस भी टाइप के इंसान औजार यूज़ करता है। All things counter original spare strange, इस लाइन का मतलब यह है कि हर चीज़ एक दूसरे से डिफरेंट लगती है, अलग मालूम पड़ती है, नई लगती है, ओरिजिनल लगती है, अजीब लगती है, स्ट्रेंज लगती है। Whatever is fickle freckled who knows how, इस लाइन का मतलब यह है कि ये जो इतनी सारी चीज़ें हैं कवर्ड विद फ्रैकल्स, किसने इन चीज़ों को बनाया है, कौन जानता है ये। With swift slow sweet sour a dazzle dim, इस लाइन का मतलब यह है कि ये जल्दबाजी, ये धीमापन, स्वीटनेस, सॉर टेस्ट, ब्राइट और डिम लाइट, किसने इन सबको बनाया है। ही फादर्स फोर्थ, मतलब कि गॉड ने, गॉड इन सब का फादर है। Whose beauty is past change, जो खुद कभी चेंज नहीं होता, उसकी ब्यूटी कभी चेंज नहीं होती, इतनी सारी वैरायटीज डालने के बाद भी। प्रेज हिम, तो उसकी तारीफ़ करो, गॉड की तारीफ़ करो जो इतनी सारी वैरायटीज़ दिए, इतने टाइप के डिफरेंट कलर्स दिए हैं उसने इस वर्ल्ड में। प्रेज हिम का मतलब उसकी तारीफ़ करो।
विक्टोरियन एज में जब सारे लोग चार्ल्स डार्विन के दीवाने बने घूम रहे थे ना दोस्तों, बहुत बड़े फैंस बन गए थे उनके, एक ग्रुप बन गया था जो उनकी तारीफ़ करता था, न जाने इवोल्यूशन के बारे में बताकर उन्होंने क्या ही कर दिया था। तो एक ग्रुप ऐसा भी था, उन लोगों का भी था जिनको गॉड की एग्जिस्टेंस पर बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीफ था दोस्तों। उन्होंने भी लॉजिकल सवाल पूछना शुरू कर दिए थे, जैसे एक स्कॉटिश प्रीस्ट थे डन स्कॉटस। कहा जाता है कि इस बंदे का इन्फ्लुएंस था जीएम हॉपकिंस पर। इस बंदे को हमेशा एक चीज़ सताई जाती थी, एक सवाल सताया जाता था कि नेचर में इतनी वैरायटी कैसे है। इसी बंदे से इंस्पायर्ड होकर जीएम हॉपकिंस ने इस पोएम Pied Beauty को लिखा होगा। ये बंदा यानी जीएम हॉपकिंस खुद रिलीजन से जुड़ा हुआ था, तो भगवान की तारीफ में उसने एक सॉन्ग लिखा Pied Beauty, कि गॉड की एग्जिस्टेंस पर आप कैसे सवाल उठा सकते हो। अपने आसपास देखो कितनी खूबसूरत रंग बिरंगी चीज़ें हैं, अगर आप इनको गौर से देखो कितने परफेक्शन से इनमें कलर भरे हुए हैं। क्या ये कलर्स अपने आप भर गए? क्या नेचर में इतनी खूबसूरत चीज़ें अपने आप बन गई? ये सवाल बड़ा लॉजिकल है दोस्तों।
ये तर्क जो है वो लोग देते हैं जो गॉड की एग्जिस्टेंस पर भरोसा करते हैं कि अगर कोई चीज़ इस ब्रह्मांड में एग्जिस्ट करती है तो ज़रूर उसका कोई ना कोई क्रिएटर होगा। जैसे एक मटका बनाने वाला मटका बनाता है तो वो उस मटके का क्रिएटर है। वैसे ही मटके बनाने वाले को भी किसी ने बनाया होगा, क्योंकि अगर ऐसे ही बनता तो कैसे भी टेढ़ा मेढ़ा बन जाता। लेकिन इतनी परफेक्शन कहाँ से आती है? तो ज़रूर कोई ना कोई क्रिएटर होगा इसके पीछे। तो कई लोग हैं जो गॉड की एग्जिस्टेंस पर भरोसा करते हैं, कई लोग उसे मैथमेटिशियन मानते हैं, तो कई लोग उसे एक आर्टिस्ट मानते हैं। इतनी परफेक्ट चीज़ें अपने आप कैसे बन गई, ज़रूर कोई क्रिएटर होगा और G.M. Hopkins उन्हीं में से एक था, जो इस कविता में कहता है कि देखो ये सब चीज़ें अपने आप तो नहीं बनी होगी ना, अगर अपने आप ही बनती तो या तो इनमें कलर्स ही नहीं होते, फिर एक ही कलर में बन जाती सारी चीज़ें। इतनी वैरायटी ऑफ कलर्स आए कैसे? इतनी छोटी से छोटी चीज़ों में इतने परफेक्ट कलर भरे हुए हैं। आप देखो गाय के ऊपर कैसे धब्बे निशान लगे हुए हैं, आसमान में देखो एक तरफ तो अलग रंग, दूसरी तरफ अलग रंग, मछलियों पर ऐसे निशान किसने बनाए, पक्षियों के पंखों पर अलग-अलग पैटर्न में रंग किसने भरे। दुनिया खुद बनी होती तो एक ही रंग की भी बन सकती थी ना। जवाब यह है कि ऊपर वाला एक डिज़ाइनर है और ये सब उसकी डिज़ाइन का हिस्सा है। उसने ध्यान देकर इन खूबसूरत चीज़ों को बनाया है। सिर्फ नेचुरल दुनिया की बात नहीं कर रहे, वो यहाँ पर ये भी बोलते हैं कि ऊपर वाले ने इंसान का नेचर भी ऐसा बनाया है कि उसे भी Pied Beauty ही पसंद है। वो खुद भी ऐसे काम करता है जिसमें Pied Beauty होती है, वैरायटी में काम करता है। एक तरफ अपना खेत ऐसे जोतेगा, दूसरी तरफ वैसे जोतेगा। बात बड़ी लॉजिकल है दोस्तों, इसलिए सर्वाइव कर रही है, क्योंकि हम इंसानों ने हर एक चीज़ का जवाब ढूंढ लिया है। हिमालय कैसे बना होगा, मौसम कैसे बदलते हैं, बारिश क्यों होती है, लेकिन इस बात का जवाब भी दो कि इन जीवों में इतनी खूबसूरती किसने लाई, इनमें कलर्स कौन भरता है। कोई जानवर तो बहुत तेज़ भागता है, कोई इतना धीमा क्यों, कोई फल इतना खट्टा क्यों है, कोई फल इतना मीठा क्यों, कोई फल इतना कड़वा क्यों है। ये सारी चीज़ें सबूत है उस भगवान की एग्जिस्टेंस का, उसकी ग्लोरी का। अगर कोई इन बातों का जवाब दे सके ऐसा क्यों होता है, तब तो माना भी जा सकता है। पहले ये बताओ कि इतनी वैरायटी आई कहाँ से। इस तरह से Pied Beauty एक पोएम है। पाइड का अपने आप में मतलब होता है रंग बिरंगी चीज़। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों इस वीडियो से। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस पोएम का मेन आइडिया समझ में आया होगा दोस्तों, Pied Beauty किसको कहा गया है। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।